तो भाई अगर आप भी oneplus 13 का इंतजार कर रहे थे तो आपका इंतजार यहाँ पर खत्म होने वाला है, क्योंकि OnePlus ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया कि वो जल्दी ही चाइना के अंदर अपने स्मार्टफोन को लॉन्च करने वाला है और फिर वो जल्दी ही इंडिया के अंदर भी देख मिलेगा। अब देखो कब तक ये इंडिया में आने वाला है वो सारी चीजें बताऊंगा और किस प्राइसिंग में आने वाला है वो चीजें भी बताने वाला हूँ। काफी इंटरेस्टिंग होने वाली वीडियो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। यहाँ पर दोस्तों इसके स्पेक्स के साथ इसकी एक Unboxing video भी लीक होकर आई थी। सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ लीक होकर आई थी, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जो कि आप हमारे डिस्प्ले पर देख सकते हो। कुछ इस प्रकार का बॉक्स दिखाया गया, oneplus 13 की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। बॉक्स को ओपन करते ही यहाँ पर हमारा स्मार्टफोन है, कुछ यूजर मैनुअल दिखाए गए हैं और एक हमें यहाँ पर 100 वोल्ट का fast adapter and type C की चार्जिंग केबल दिखाई गई है। तो ये कुछ बॉक्स कंटेंट था जो कि दिखाया गया था स्मार्टफोन से रिलेटेड। और यहाँ पर इसका कुछ यहाँ पर, अ, डिजाइन वगैरह भी दिखाया गया, जिसमें कैमरा देखोगे तो सर्कुलर कैमरा मॉड्यूल देखने को मिल जाता है, अलर्ट स्लाइडर देखने को मिल जाता है, ग्लास बैक देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ ऐसा डिजाइन दिखाया गया था। तो ये वो वीडियो थी जो कि निकल कर आई थी oneplus 13 smartphone की, जो कि हमने आपको दिखाई। अभी चल पड़ते हैं हमारे स्मार्टफोन की तरफ और बात करते हैं कि क्या कुछ हमें यहाँ पर देखने मिलेगा। देखो सबसे पहले मैं बैक के डिजाइन की बात करता हूं तो अब की बार यहाँ पर वीगन लेदर वाला डिजाइन भी देखने मिलेगा। अ, एक डिजाइन मिलेगा जिसमें वीगन लेदर देखने मिलेगा एंड एक मिलेगा जिसमें ग्लास बैक भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जी दोस्तों आपने सही सुना। और यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ बैक में तो यहाँ पर सर्कुलर कैमरा मॉड्यूल ही रहने वाला है। जो डिजाइन होगा थोड़ा बॉक्सी टाइप का रहने वाला है, जिसमें एल्यूमिनियम फ्रेम आपको देखने मिलेगा। एंड फ्रंट साइड में आते हैं तो यहाँ पर ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी, जो कि टू के रेजोल्यूशन के साथ में देखने को मिलेगी। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। बेजल्स काफी हद तक कम रहने वाले हैं। जो डिस्प्ले होगी ना मिड पंच होल डिस्प्ले रहने वाली है। और यहाँ पर अगर मैं ब्राइटनेस की बात करता हूँ चार हजार पांच सौ निट्स की पीक ब्राइटनेस रहेगी। तो नो डाउट अगर मैं बात करता हूँ स्मार्टफोन के कलर्स की, डिस्प्ले कलर्स की, तो वो काफी हद तक अच्छे रहने वाले हैं। जो आउटडोर विजिबिलिटी है वो भी हमें यहाँ पर काफी अच्छी देखने को मिल जाएगी। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं डिस्प्ले एंड डिजाइन भाई यहाँ पर अच्छा ही रहने वाला है। दूसरी बात अगर मैं कैमरे की बात करता हूं तो ट्रिपल रेयर कैमरा देखने मिलेगा, जिसमें तीनों ही लेंस 50-50 मेगापिक्सल के रहेंगे। प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का, जहां पर हमें सोनी का लेंस मिलेगा, Sony L Y T eight zero eight. Secondary lens होगा वो भी 50 मेगापिक्सल का होगा, जहां पर हमें सैमसंग का सेंसर देख मिलेगा, जे एन फाइव सेंसर देख मिलेगा। एंड जो थर्ड लेंस होगा वो अगेन 50 मेगापिक्सल का ही रहने वाला है, जो कि Sony L Y T six hundred sensor के साथ आएगा। एंड 32 मेगापिक्सल की सेल्फी देखने को मिल जाएगी और ये Sony I M X six one five sensor के साथ मिलने वाली है। यानी अगर हम इसको कंपेयर करते हैं, अ, OnePlus 12 से तो नो डाउट हमें यहाँ पर कैमरा में इंप्रूवमेंट देखने को मिलने वाले हैं। Rear side and front side दोनों ही तरफ हमें फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने मिलेगा, जिसमें आप फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो thirty F P S and sixty F P S दोनों में ही। तो नो डाउट कैमरा में हमें यहाँ पर जरूर इंप्रूवमेंट देखने को मिलेंगे। बात करता हूँ परफॉर्मेंस की, और परफॉर्मेंस की बात करता हूँ तो यहाँ पर स्नैपड्रैगन की तरफ से मिलने वाला एक लेटेस्ट चिपसेट देखने मिलेगा, स्नैपड्रैगन 8 इलाइट चिपसेट, जो कि भाई अब तक का सबसे पावरफुल चिपसेट है। इसके काफी सारे एंटूटू बेंचमार्क स्कोर भी निकल कर आए थे, कुछ टेस्ट निकल कर आए थे जो कि स्क्रीनशॉट में आपको हमारे डिस्प्ले पर दिखा रहा हूं। और यहाँ पर ये जो टेस्ट निकल कर आए हैं वो भाई ओवरटेक कर रहे हैं आईफोन 16 सीरीज को। तो नो डाउट आप यहां से अंदाजा लगा सकते हो कि कितना पावरफुल ये स्मार्टफोन होने वाला परफॉर्मेंस के मामले में। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ रैम रोम टाइप की, L P D D R five X type की रैम मिल जाएगी, एन एफ सी मिलेगा, आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाएंगे जो कि इसकी परफॉर्मेंस को और भी ज्यादा इनहांस करने वाले हैं। तो नो डाउट अगर आप गेमिंग लवर हो या चाहते थे भाई अच्छी परफॉर्मेंस होनी चाहिए तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस है काफी ज्यादा अच्छी मिलने वाली है। लास्ट में फाइनली अगर मैं बात करता हूँ स्मार्टफोन की बैटरी बैकअप की, तो अप्रोक्स सिक्स थाउजेंड के अराउंड जो स्मार्टफोन में बैटरी रहने वाली है। और यहाँ पर चार्जिंग स्पीड जैसे कि मैंने आपको बताया था हंड्रेड वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको देख मिलेगा। इसके अलावा आपको वायरलेस चार्जिंग और रिवर्स चार्जिंग का भी सपोर्ट देख मिलेगा, जिसमें आपको फिफ्टी वोट का वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट रहेगा एंड टेन वोट का रिवर्स चार्जिंग का सपोर्ट यहाँ पर रहने वाला है। तो ये थे सारे स्पेक्स स्मार्टफोन से रिलेटेड जो कि निकल कर आए थे, जो कि हमने आपको बताए। लॉन्चिंग डेट में आपको बता दूं, जैसे कि मैंने आपको बताया था अभी इस साल के एंड तक जो है चाइना के अंदर हमें देख मिलेगा। और इंडिया की अगर मैं बात करता हूं तो फरवरी एंड तक जो है स्मार्टफोन इंडिया में आ सकता है। प्राइसिंग की बात करता हूं तो अप्रोक्स सिक्सटी फाइव थाउजेंड के अराउंड जो है स्मार्टफोन की प्राइसिंग इंडिया में रहने वाली है। बताया जा रहा है कि जो OnePlus 12 की प्राइसिंग थी as it is same pricing के अंदर ही ये हमें इंडिया में देख मिलेगा। तो ये थे दोस्तों सारे लीक्स OnePlus 13 से रिलेटेड। कैसे लगे आपको कमेंट में जरूर बताना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट में। जय हिंद।